Hello friends, स्वागत है आपका इस नए Video Lecture में। आज के इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं NTSC system के बारे में। ठीक है, NTSC system क्या होता है इसके बारे हम इसके बारे में आपको बहुत सारा नॉलेज इस Video Lecture में मिलने मिलेगा। ठीक है, तो बहुत से लोगों का कमेंट आ रहा था, सर NTSC system पे वीडियो बना दीजिए, पाल पे वीडियो बना दीजिए, सीकैम पे वीडियो बना दीजिए। तो इस Video Lecture में हम लोग इसी टॉपिक को कवर करेंगे, NTSC system के बारे में। ठीक है, और आने वाले Video Lecture में हम लोग पाल को भी देखेंगे और सीकैम को भी देखेंगे और इन तीनों सिस्टम जो है इसमें कंपेयर भी करेंगे आने वाले Video Lecture में। ठीक है, तो इस Video Lecture में सिर्फ हम लोग NTSC system के बारे में पढ़ेंगे। तो NTSC system क्या होता है, एक कलर जो टीवी सिस्टम होता है उसका एक स्टैंडर्ड होता है। ठीक है, जो कलर सिस्टम होता है, colour TV system होता है, उसका एक स्टैंडर्ड है NTSC system. NTSC NTSC का फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल टेलीविज़न सिस्टम कमेटी। ठीक है, NTSC इसका फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल टेलीविज़न सिस्टम कमेटी। ठीक है, सेकंड पॉइंट, इसको इंट्रोड्यूस कब किया गया था, उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, यूएसए के द्वारा यूएसए के द्वारा उन्नीस सौ चौवन में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में इसको डेवलप किया गया। ठीक है, तो जब इंट्रोड्यूस किया गया था कितने में, उन्नीस सौ चौवन में, लेकिन डेवलप कब किया गया, उन्नीस सौ सत्तावन में। ठीक है, किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, यूएसए। ठीक है, United State of America. Third point, NTSC colour system TV system is compatible with American five two five line monochrome system. ठीक है, तो जो NTSC colour TV system होता है वो कंपेटेबल होता है किससे, किससे, American two five two five line क्रो monochrome system से। ठीक है, पाँच सौ पच्चीस लाइन मोनोक्रोम सिस्टम होता है। ठीक है, इसी से कंपेटेबल होता है कौन, NTSC colour TV system. ठीक है, यहाँ पे हम जो भारत में हम लोग यूज कर रहे हैं इस समय colour TV standard, वो पाल का यूज़ कर रहे हैं। और पाल में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे six two five line monochrome system होता है। ठीक है, तो इसको हम लोग देखेंगे पाल में। ठीक है, तो NTSC colour system में क्या होगा, तो American five two five line monochrome system के से कंपेटेबल होता है कौन, NTSC colour system. ठीक है।
अगला point, in this system the weighted colour difference signal, जो भी वेटेड कलर डिफरेंस सिग्नल होगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, आई और क्यू सिग्नल, ठीक है। इसमें हम लोग देखते हैं कि जो वेटेड कलर डिफरेंस होता है, मान लेते हैं बी माइनस वाई है और आर माइनस वाई है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं आई, इसको बोलते हैं क्यू। तो यहाँ से हम लोग जब कलर से पढ़े, जब पढ़ा जाएगा उसमें प्राइमरी कलर, सेकेंडरी कलर, ये सब जब पढ़ा जाएगा तो उसमें हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से प्राइमरी कलर होते हैं, कौन कौन से सेकेंडरी कलर होते हैं। तो प्राइमरी कलर थोड़ा सा बता देते हैं, रेड, ब्लू और ग्रीन, ये तीनों जो होते हैं वो प्राइमरी कलर होते हैं। तो इन्हीं का यूज़ करके हम लोग, इन्हीं का यूज़ करते हैं किसमें, कलर टीवी टीवी सिस्टम में, ठीक है। तो यहाँ पे जो आई और क्यू सिग्नल है वो वेटेड कलर डिफरेंस सिग्नल होता है, मतलब आई जो है वो बी माइनस वाई के इक्वल होता है और क्यू जो आर माइनस वाई के इक्वल होता है। यहाँ पे जो बी है वो ब्लू है और जो आर है रेड है, लेकिन जो वाई है वो रिजल्टेंट है, ठीक है, रिजल्टेंट है। तो उसको, इस चीज़ को हम लोग आने वाले Video Lecture में अच्छे से देख पाएंगे कि यहाँ पे I equal to B minus Y और Q equal to R minus Y कैसे होता है, ठीक है। अभी यही इतना ही समझना है कि जो आई और क्यू सिग्नल है वो वेटेड सिग्नल है, ठीक है, वेटेड सिग्नल है। तो I and Q signal are present on each line simultaneously and maintain a mutual phase difference plus ninety modulation तकनीक is A M S C, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो आई और क्यू सिग्नल है वो एक दूसरे से 90 डिग्री फेज डिफरेंस पे होंगे। मान लेते हैं अगर जो आई सिग्नल है उसमें जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट हो रहा है तो जो क्यू सिग्नल है उसमें 90 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, ठीक है। क्वाड्रेचर नेचर का होता है, मतलब 90 डिग्री फेज शिफ्ट होगा एक दूसरे से। क्यू और वाई, जो क्यू और आई सिग्नल है वो एक दूसरे से 90 डिग्री के फेज डिफरेंस पे होंगे, ठीक है। जो उसके बाद जो NTSC system है उसमें कौन सा मॉड्यूलेशन हम लोग यूज़ करते हैं, ए एम मॉड्यूलेशन का, ठीक है, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन ए एम एस सी का यूज़ करते हैं, ठीक है। In this system phase error if any produces a different colour, जो भी हम लोग डिफरेंट कलर का यूज़ कर रहे हैं, जो भी प्रोड्यूस हो रहा है उसके कारण से इसमें फेज एरर आ, आता है, ठीक है। तो NTSC का जो मेजर डिसएडवांटेज यही है कि इसमें फेज एरर आ जाता है। जो भी कलर डिफरेंट कलर जो प्रोड्यूस हो रहे हैं, आई और क्यू सिग्नल जो प्रोड्यूस हो रहे हैं उनके कारण से इसमें फेज एरर आ सकता है, ठीक है। तो यह मेजर डिसएडवांटेज होता है किसका, NTSC system का फेज एरर, ठीक है।
अगला पॉइंट, we use हुई तकनीक to save bandwidth here. NTSC में क्या होता है, हुई टेक्निक का हम लोग यूज़ करते हैं। किस लिए इस तकनीक का यूज़ करते हैं? बैंडविड्थ को बचाने के लिए, ठीक है, कम बैंडविड्थ का यूज हो इसलिए हम लोग हुई तकनीक का इसमें यूज़ करते हैं। अगला पॉइंट है NTSC में difference colour signal B minus Y तथा आर माइनस वाई की हेल्प से दो वेटेड सिग्नल आई और क्यू उत्पन्न किए जाते हैं। मैंने बताया है कि जो आई और क्यू सिग्नल है वो बी माइनस वाई और आर माइनस वाई की हेल्प से ही जनरेट होता है, ठीक है। अगला पॉइंट है आई तथा क्यू, आई और जो क्यू सिग्नल है एक दूसरे से 90 डिग्री का फेज डिफरेंस होगा। कि मान लेते हैं जो आई है वो 0 डिग्री का फेज डिफरेंस है इसमें, तो जो क्यू सिग्नल होगा उसमें 90 डिग्री का फे, फेज डिफरेंस होगा, ठीक है। एक दूसरे से क्वाड्रेचर नेचर के होते हैं, ठीक है। Signal plus R minus Y से, ठीक है, जो भी सिग्नल्स होंगे आर माइनस वाई से 33 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। तथा जो क्यू सिग्नल होता है आई सिग्नल से 90 डिग्री क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट जो है, जो आई सिग्नल होता है वो 1.5 मेगाहर्ट्ज का बैंडविड्थ रखता है, ठीक है। और जो क्यू सिग्नल होता है वो 0.5 मेगाहर्ट्ज का बैंडविड्थ रखता है। तो इसको एग्जाम में लिखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई जो सिग्नल होगा 1.5 मेगाहर्ट्ज का बैंडविड्थ रखेगा और जो क्यू सिग्नल होगा 0.5 मेगाहर्ट्ज का बैंडविड्थ रखेगा, ठीक है। अगला पॉइंट है आई सिग्नल के ट्रांसमिशन में एसएसबी ट्रांसमिशन का यूज होता है, सिंगल साइड बैंड, ठीक है। और क्यू सिग्नल के ट्रांसमिशन में डीएसबी का यूज होता है, double side band. Single side band क्या होता है, सिर्फ एक ही साइड बैंड को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं सिंगल साइड बैंड में, ठीक है। या तो लोअर को हम लोग ट्रांसमिट करेंगे या तो हायर को ट्रांसमिट करेंगे, तो इसको बोलते हैं SSB, single side band. Double side band में क्या होता है कि हम लोग दोनों साइड बैंड को ट्रांसमिट करते हैं, वो लोअर साइड बैंड को भी और अपर साइड बैंड को भी, ठीक है। अगला पॉइंट है कलर सब कैरियर फ्रीक्वेंसी का मान 3.579345 मेगाहर्ट्ज होता है, ठीक है। तो जो कलर सब कैरियर फ्रीक्वेंसी है उसका वैल्यू हम लोग ले सकते हैं लगभग में 3.58, ठीक है, मेगाहर्ट्ज, इतना हम लोग ले सकते हैं। इतना बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं है, इतना भी हम लोग मान सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग समझते हैं फ्रीक्वेंसी इंटरलीविंग के बा-, के बारे में, क्योंकि जो NTSC system होता है उसमें यही जो रूल है यही अपनाया जाता है। फ्रीक्वेंसी इंटरलीविंग का इसमें यूज होता है, इसलिए फ्रीक्वेंसी इंटरलीविंग क्या होता है इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। इंटरलीविंग का मतलब क्या होता है, कहीं पे दो चीज़ है उसके बीच में तीसरा चीज़ आ जाए तो इसको इंटरलीविंग बोलते हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर ए और सी है, ठीक है, उसके बीच में बी आके आके बैठ गया तो इसको क्या बोलेंगे, इंटरलीविंग। इसी तरह दो फ्रीक्वेंसी रेंज है, ठीक है, मान लेते हैं वन किलो हर्ट्ज से फाइव किलो हर्ट्ज है, ठीक है, इसके बीच में कोई और फ्रीक्वेंसी आ गया, टू किलो हर्ट्ज आ गया, तो इसको बोलेंगे इंटरलीविंग। दो चीज़ के दो चीज़ के बीच में जब तीसरा चीज़ आ जाता है तो इसको बोलते हैं इंटरलीविंग, ठीक है। तो इंटरलीविंग फ्रीक्वेंसी क्या होता है, एक प्रोसेस होता है जो यूज होता है कहाँ पे, NTSC में, ठीक है। एक प्रोसेस कैसा होता है, प्रोसेस होता है मतलब हम लोग जानते हैं जो जो कलर टीवी सिस्टम होता है उसमें लुमिनेंस सिग्नल होता है जिसको लाइट सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। लुमिनेंस सिग्नल को, लाइट सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट करते हैं अलग अलग फ्रीक्वेंसी रेंज देकर, ठीक है। तो उसी रेंज के बीच में हम लोग जो कलर सिग्नल्स होते हैं, जो क्रोमिनेंस सिग्नल होते हैं, ठीक है, कलर सिग्नल को ही क्रोमिनेंस सिग्नल बोलते हैं। तो जो क्रोमा सिग्नल या क्रोमिनेंस सिग्नल होता है उसको भी इसी फ्रीक्वेंसी रेंज में रख कर हम लोग ट्रांसमिट कर देते हैं, ठीक है। लुमिनेंस सिग्नल को और क्रोमा सिग्नल को दोनों को एक साथ हम लोग ट्रांसमिट कर देते हैं। जैसे यहाँ पे देख लेते हैं, वन, वन हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी यहाँ है, ठीक है, यहाँ पे टू हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, ठीक है। इस तरह से इसको अलाउड कर दिया गया है इस फ्रीक्वेंसी रेंज में, ठीक है। ये होता है आपका लाइट सिग्नल। मान लेते हैं कि वन हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे टू हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी, यहाँ थ्री हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी, यहाँ फोर हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। इसको अलाउड कर दिया गया है यहाँ पे एक जो क्या है, लुमिनेंस सिग्नल है, लाइट सिग्नल है, ठीक है। अब इन्हीं सिग्नल के बीच में हम लोग क्या कर देते हैं कि zero point five hertz, zero one point five hertz, two point five hertz, three point five hertz, इस तरह से अलॉट करके हम लोग कलर सिग्नल जो होता है जिसको क्रोमा सिग्नल बोलते हैं, इन्हीं के बीच में रखकर हम लोग ट्रांसमिट कर देते हैं। तो इससे क्या होता है, लाइट सिग्नल और क्रोमिनेंस सिग्नल हम लोग का एक साथ में ट्रांसमिट हो जाता है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, फ्रीक्वेंसी इंटरलीविंग। आप देख सकते हैं वन, वन हर्ट्ज मान लीजिए, वन हर्ट्ज से टू हर्ट्ज हम लोग जब ट्रांसमिट कर रहे हैं तो इसी के बीच में one point five kilo, one point five hertz भी ट्रांसमिट कर देंगे, ठीक है। ये मान लेते हैं आपका लाइट सिग्नल है, इसी के बीच में हम लोग कलर सिग्नल को भी ट्रांसमिट कर देंगे, मतलब एक तीर से दो निशाना हो जाएगा, ठीक है। जो लाइट सिग्नल हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं उसी के साथ में कलर सिग्नल भी हम लोग ट्रांसमिट कर देंगे। हमने आपको पहले ही बताया है कि जो आई सिग्नल होता है वो इन फेज होता है, मतलब जीरो डिग्री फेज शिफ्टिंग होता है, और जो क्यू होता है वो क्वाड्रेचर फेज में होता है, ठीक है, क्वाड्रेचर फेज में होता है। क्वाड्रेचर का मतलब है 90 डिग्री फेज डिफरेंस होगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको पहले ही बताया है।
अगला पॉइंट, ओवर मॉड्यूलेशन से सेफ्टी के लिए इन कलर के डिफरेंस को B minus Y, R minus Y को ट्रांसमिट करते हैं। तो आप लोगों का एक क्वेश्चन रहा होगा कि क्यों सर I और क्यू ही सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं, ठीक है। इसका फेज डिफरेंस जो बी माइनस वाई और आर माइनस वाई है, क्यों इसको ही ट्रांसमिट कर रहे हैं? इसी कारण से जो भी हम लोग NTSC system, जो भी हमारा colour television है, उसमें ओवर मॉड्यूलेशन से सेफ्टी के लिए हम लोग इन कलर के डिफरेंस को B minus Y, R minus Y को ट्रांसमिट कर देते हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे, अब हम लोग बात करने वाले हैं NTSC जो सिस्टम है उसका फेजर डायग्राम, ठीक है। फेजर डायग्राम आपको एग्जाम में बनाना होगा, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। इसको बनाना बहुत ही ज़रूरी है आपको। यहाँ पे देख सकते हैं ए वाला जो एक्सिस है आपका, ठीक है, यहाँ पे आर माइनस वाई, यहाँ पे माइनस आर माइनस वाई हो जाएगा, ठीक है। और ए वाला जो एक्सिस है यहाँ पे वो बी माइनस वाई है और यहाँ पे बी माइनस वाई के साथ में माइनस है, ठीक है। इधर माइनस होता है, इधर प्लस, इधर प्लस होता है, इधर माइनस होता है। तो यहाँ पे क्या है, आर माइनस वाई है, यहाँ पे माइनस आर माइनस वाई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, इसके बीच में हमने देखा है कि जो आर माइनस वाई है और बी माइनस वाई है, इसके बीच में क्या होता है, क्यू होता है। तो यहाँ से इसको कर देंगे क्यू, ठीक है। और जो आर माइनस वाई है और माइनस बी माइनस वाई है, इसके बीच में क्या होता है, आई, क्योंकि हमने अभी देखा है कि जो क्यू और आई होता है एक दूसरे से 90 डिग्री फेज शिफ्टिंग में होते हैं, ठीक है, क्वाड्रेचर नेचर के होते हैं। मतलब ए वाला अगर पॉजिटिव है तो इधर निगेटिव हो जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं निगेटिव नेचर में हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्यू सिग्नल इधर हो जाएगा, आई सिग्नल इधर हो जाएगा, और इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे तो माइनस आई हो जाएगा, ठीक है। इसको थो-, थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस क्यू हो जाएगा, क्योंकि इधर आपका पॉजिटिव है इसलिए पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। मैंने समझाने के लिए बताया कि वो निगेटिव क्यों होता है, क्योंकि 90 डिग्री फेज शिफ्टिंग हो जाता है, ठीक है। और यहाँ से हम लोग देखेंगे कि जो आई और क्यू के बीच में डिफरेंस है वो 90 डिग्री है, यहाँ पे देख सकते हैं 90 डिग्री का फेज डिफरेंस है, ठीक है। उसके बाद क्यू और बी माइनस वाई के बीच का जो एंगल है वो 33 degree minus B minus Y के बीच का जो एंगल है वो सत्तावन डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ पे मान लेते हैं 90 डिग्री है, 90 में से सत्तावन माइनस हो जाएगा, 33 बचेगा, तो ये वाला एंगल आपका 33 डिग्री हो जाएगा। इसी तरह ये वाला सत्तावन डिग्री हो जाएगा, ये मैंने बताया ही है कि 33 डिग्री है। इसी तरह यहाँ पे ए वाला जो एंगल है वो सत्तावन डिग्री है, ठीक है। इधर का जो एंगल है ये आपका कितना है, थर्टी थ्री, तैंतीस डिग्री है इधर का, ठीक है। तो इसको इतना खास लिखने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ यही दिखाना है आपको कि यहाँ पे जो इसका फेज डिफरेंस है क्यू और आई के बीच का वो 90 डिग्री है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मैंने आपको बताया जो क्यू सिग्नल होता है उसका बैंडविड्थ कितना होता है, 0.5 मेगाहर्ट्ज़, ठीक है। और जो आई सिग्नल होता है उसका जो बैंडविड्थ होता है वो one minus one point five megahertz होगा, ठीक है। अब मैंने आपको शुरुआत में ही, स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो आई और क्यू सिग्नल होते हैं वो क्या होते हैं, वेटेड सिग्नल होते हैं। वेटेड सिग्नल का मतलब क्या है कि जो क्यू होगा उसमें उस उसका कुछ वैल्यू होगा और साथ में वेरिएबल्स भी होंगे। तो जो क्यू का वैल्यू होता है वो zero point two one R minus zero point five two G plus zero point three one B होता है, ठीक है, इतना होता है क्यू का वैल्यू। और यही हम लोग बात करें जो आई की वैल्यू है वो कितना होता है, zero point six zero R minus zero point two eight G minus zero point three two B, ठीक है। यहाँ पे जो आर है वो रेड है, जी क्या है ग्रीन है, बी क्या है ब्लू है, ठीक है। तो इतना भी आपको सिर्फ देखना है कि इतना है, आई की वैल्यू है, यहाँ पे क्यू की वैल्यू है। इसका डेरिवेशन होता है, कैसे आता है अगर इसको आपको जानना है तो इसका डेरिवेशन है, थोड़ा सा लेंदी है जो कि हम लोगों के सिलेबस में नहीं है, इसलिए इसमें सिर्फ यही देखना है कि आई का वैल्यू इतना होता है और क्यू का वैल्यू इतना होता है, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू कुछ दे रहा है ना, इसलिए इसको जो आई और क्यू सिग्नल है इसको वेटेड सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब कलर देखते हैं क्या है। यहाँ पे देख सकते हैं जो आर माइनस वाई है, यहाँ पे बी माइनस वाई है, इसके बीच का जो होगा क्यू होगा, ठीक है। क्यू के यहाँ पे क्या होगा, मैजेंटा होगा, यहाँ पर जो क्यू कलर है वो मैजेंटा होगा, ठीक है। और यहाँ पे आर माइनस वाई और माइनस बी माइनस वाई पे के बीच में क्या है, आई है, आई में क्या होगा, ऑरेंज होगा, ठीक है। अगर पॉजिटिव आई है तो यहाँ पे ऑरेंज होगा, अगर पॉजिटिव क्यू है तो यहाँ पे मैजेंटा होगा। इसी तरह से माइनस क्यू रहेगा तो येलो ग्रीन हो जाएगा और यहाँ पे माइनस आई रहेगा तो श्यान हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से इसका फेजर डायग्राम होता है। तो इसको अगर एग्जाम में आ जाता है NTSC system तो इस फेजर फेजर डायग्राम को आपको बनाना ही है, ठीक है, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि और जो आई सिग्नल है उसकी फ्रीक्वेंसी हम लोग कैसे कह दिए कि 1.5 मेगाहर्ट्ज़ की इसका बैंडविड्थ है आई सिग्नल का और क्यू सिग्नल का 0.5 मेगाहर्ट्ज़ है, कैसे, ठीक है। उसके लिए भी एक ग्राफ आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो ग्राफ है वो आई और क्यू सिग्नल की फ्रीक्वेंसी के लिए है। तो यहाँ पे मान लेते हैं ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो एक्सिस है एम्पलीट्यूड है और इधर जो एक्सिस है वो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। और यहाँ पे मान लेते हैं जो बीच वाला है ये क्या है, एफ सी है, ठीक है, कटा फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। और इधर मान लेते हैं हम लोग क्या है, F C plus zero point five megahertz है, क्योंकि हम लोग जानते हैं जो क्यू सिग्नल का बैंडविड्थ होता है वो जीरो पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे F C plus zero point five megahertz मैंने कर दिया, ठीक है, इधर। अब इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे एफ सी है, कट ऑफ फ्रिक्वेंसी है मान लेते हैं, इधर जब आएंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो यही चीज़ आपका F C minus zero point five megahertz हो जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा कि क्यू आई सिग्नल क्या होता है, आई सिग्नल का जो बैंडविड्थ होता है वो कितना होता है, वन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ होता है, ठीक है। तो इधर क्या हो जाएगा, और इधर आएंगे तो और माइनस हो जाएगा, तो F C minus one point five megahertz हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग प्लॉट कर सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे इस वाले रेंज में तो आपको कितना मिलेगा यहाँ से, ठीक है, ये दोनों मिला देंगे आप, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका एफ सी हो जाएगा, ठीक है, माइनस एफ सी, ठीक है, फिर आपका minus one point five megahertz, ठीक है। यहाँ से जब माइनस अंदर गुणा करेंगे तो F C F C cancel हो जाएगा और ये वाला आपका पॉजिटिव हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ बच जाएगा, ठीक है, वन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ यहाँ पे बच जाएगा। तो यहाँ पे जो आई सिग्नल होता है उसकी जो बैंडविड्थ होती है वन पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ होती है, ठीक है। इसी तरह यहाँ का जो पूरा रेंज है, ये वाला बैंडविड्थ जो है वो कितना होता है आपका जीरो पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़। यहाँ पे देख सकते हैं अगर F C plus zero point five, ठीक है, यहाँ पे है, अगर एफ सी माइनस कर दिया जाए यहाँ पे F C minus F C zero point five यहाँ पे कर दिया जाए तो दोनों कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, क्योंकि इसको हम लोग पहले रखते हैं F C plus zero point five minus कर देंगे एफ सी को, तो F C F C cancel हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव मेगाहर्ट्ज़ बच जाएगा, ठीक है, five zero point five megahertz बन जाएगा, जो हो जाएगा आपका क्यू सिग्नल के लिए बैंडविड्थ, ठीक है। तो इस ग्राफ को भी आप बना सकते हैं एग्जाम में, बहुत ही इजी है, ठीक है। तो यही था बस NTSC. अब हम लोग देखते हैं इसका डिसएडवांटेज क्या है, क्योंकि जब कोई भी चीज़ बनता है कुछ उसके एडवांटेज होते हैं और कुछ उसके डिसएडवांटेज होते हैं। कुछ उसका डिसएडवांटेज होगा तभी आने वाला जो सिस्टम है वो फिर से दूसरा वेरीफाई होगा, ठीक है। तो इसका डिसएडवांटेज क्या था जो NTSC का था, मैंने बताया उसमें फेज एरर, ठीक है। तो सबसे मेजर डिसएडवांटेज तो यही है कि एन टी, जो NTSC system है उसमें फेज एरर जनरेट हो जाते हैं, ठीक है। तो NTSC ट्रांसमिशन पथ डिफरेंस के प्रति सेंसिटिव होता है, जिससे फेज एरर जनरेट हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी फेज डिफरेंस है या डिफरेंसेस जो जो कलर डिफरेंस सिग्नल है उनके प्रति बहुत ही सेंसिटिव होता है। कौन? NTSC ट्रांसमिशन, ठीक है, जिसके कारण से इसमें फेज एरर जनरेट हो सकते हैं, ठीक है। इतना चीज़ क्लियर हो गया ना, जो कि पिक्चर में कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे फेज एरर जनरेट हो जाएगा उसमें फेज एरर आ जाएगा। मान लेते हैं आई और क्यू सिग्नल है, उनका फेज डिफरेंस 90 डिग्री है, उनके फेज में थोड़ा सा भी डिफरेंस हुआ तो जो हम लोग टीवी देख रहे हैं, कलर टेलीविज़न जो देख रहे हैं, उसमें कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगला पॉइंट, ट्रांसमीटर पर फेज चेंजेस तब होते हैं जब लो, लोकल व टेलीविज़न सिस्टम नेटवर्क के प्रो, प्रोग्राम्स के मध्य चेंज ओवर होता है। इसको थोड़ा सा लिख लेना है बस, मन चाहे तो लिख सकते हैं, नहीं तो नहीं लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगला चीज़ है, सिग्नल के विभिन्न सर्किट से पास होते समय क्रोमा फेज एंगल अफेक्टेड होता है। मान लेते हैं जो भी सिग्नल है वो कई सारे सर्किट से पास होंगे, क्योंकि हम हमारे जो टिकट से जब सिग्नल पास होगा, ठीक है, तो जो क्रोमा सिग्नल पास होगा उसमें फेज एंगल जो है, क्रोमा सिग्नल का जो फेज एंगल है वो इफेक्टेड हो जाता है, इफेक्ट उसमें पड़ जाता है, पड़ सकता है NTSC system में। ये भी इसका डिसएडवांटेज है। इसके बाद रिसीवर पर डीमॉड्यूलेटर आउटपुट के मध्य cross talk colour distortion generate करती है। तो इसमें एक और प्रॉब्लम होता है, जो NTSC system है उसमें क्रॉस टॉक डिस्टॉर्शन जनरेट होता है, ठीक है। जब हम लोग जो भी सिग्नल भेज रहे हैं, लाइट सिग्नल और क्रोमिनेंट सिग्नल, लाइट सिग्नल और कलर सिग्नल को एक साथ हम लोग भेज रहे हैं, ट्रांसमिट कर रहे हैं, तो रिसीवर पर जब इसको डीमॉड्यूलेट करेंगे, इसको फिर ओरिजिनल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, तो यहाँ पे जो क्रॉस टॉक डिस्टॉर्शन है वहाँ पे उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से होता है आपका NTSC system. बस यही था, बहुत ही ईजी था। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ ले 4 नंबर में या फिर 3 नंबर में, तो आप सारे टॉपिक पॉइंट को आप लिख सकते हैं, ठीक है, और निश्चित रूप से आपको पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगले आने वाले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे पाल सिस्टम के बारे में, ठीक है। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।